पप्पु देव की हत्या जी गई, हज़े जख नहीं, वह अप्रावी देख क्या थे, नहीं मुझे नहीं मख आईवी टीवी देखता है इंडिया नमस्कार आप देख रहें आईवी टीवी और मैं हूँ यती आपके साथ पप्पु यादव ने एक प्रेस कॉन्फरेंस रखी ती, जिसमें उन्होंने मुख्या पप्पु देव की हत्या को लेकर कहा है कि जो मौत हुई है उसके पीछे सोची समझी शाजिस थी और उन्होंने साथ ये भी कहा है कि इसकी जाच की जाए क्या कुछ कह रहे हैं पप्पु यादव आप खुद सुनिये पप्पु देव की हत्या की गई हो डेटेक्ट नहीं वो अप राधी थे क्या थे नहीं मुझे नहीं मकर राध जब उसके घर पर हम पहुँचे तो उनकी पत्री ने कही कि हम और हमारे हस्बेन हैं दोनों एमेल्सि के चुनों लग ना चाहते हैं हम एमेल्सि का चुनों ना लड़े इसके पिछे गारी साजी एस हम नियायक चांज की माल करते हैं हम हाइग कौट के मुनिट्रिंग में एसाइटी की पर जाच की माल करते हैं उसी तरह सराथ के मामले में हार कोर्ट की जाज की मांग करते हैं जकन पूरा मुक्या और गोर्यलाल की मुक्या इस दोनों की तीर मेरे के अंदर हम स्पेडी ठ्रायल चाहते हैं और दोनों फड़िवार को सुरक्षा बिना है फायर के बिना केश के आकि पपूद आप देख कि को क्यों गिर्टारिकन नेरात के वेज़े जो रख रहता है जब कि उस दिर कोई है फायर नहीं था कुछ नहीं था जब आप नेताओं को छोड़ कहने से आप कहते हैं अनपार्डले मेंटियन है जब मैं बलतकारी के बारे में कहता हूं कि बलतकारी को जीने का राइट नहीं तो आप कहते हैं बहुत बिग्रेल हो गई तो क्या यह कानू निजाज़ दे दिया कि गिर्फटारी के बाद अब बेरहमें से पुरा सरी को ठकुछ दिया गया इसलिए मैं सरकार से आगरा करूगा अपरादी और बाप्या बे लगाम हो चुकी फिलाल इस खबर में इतना ही बने रहे हमारे साथ धन्यवाद